Hello my dear students, welcome back to your favourite channel Magnet Brains. मैं हूं आपकी science educator doctor Muskan and आपका magnet brains में स्वागत है। यहाँ मिलती है फ्री एजुकेशन किंडरगार्टन से लेकर क्लास ट्वेल्थ तक। यहाँ पे आपको किसी भी तरह के ट्रांजैक्शन पेमेंट की नीड नहीं है, क्योंकि magnet brains प्रोवाइड करते हैं फ्री एजुकेशन किंडरगार्टन से लेके क्लास ट्वेल्थ तक। And student, Magnet Brains e notes and e books भी प्रोवाइड करते हैं। डिस्क्रिप्शन बॉक्स पे गिवन जो लिंक है उसे क्लिक कर सकते हैं या आप विजिट कर सकते हैं magnet brains की वेबसाइट पे जो है W W W dot magnet brains dot com. जैसे ही आप magnet brains की वेबसाइट विजिट करेंगे वहां पे आपको एक ऑप्शन क्लिक करना है Grab E-Notes. आपके पास डेली प्रैक्टिस पेपर्स, वीडियो सभी कुछ अवेलेबल हो जाएगा। Magnet Brains Hindi medium channel भी अवेलेबल है यूट्यूब पे, आपको बस जाना है and Magnet Brains Hindi medium को सब्सक्राइब करना है। अगर आपके family and friends Hindi medium से तो जाइए उनको बताइए कि magnet brains उनके लिए भी फ्री एजुकेशन प्रोवाइड करता है। Magnet Brains MP board, Bihar board, Rajasthan board, UP board education के साथ साथ कई और कोर्सेज भी प्रोवाइड करते हैं, जैसे Vedic maths, crash courses and spoken English. Magnet Brains Instagram, WhatsApp, YouTube सभी जगह अवेलेबल है, लेकिन उसके लिए आपको magnet brains को लाइक करना है, शेयर करना है एंड सब्सक्राइब करना है। सो, आज के सेशन में स्टूडेंट्स हम पढ़ने वाले हैं एक chapter overview acid base and salts का, जो कि है chapter number four for class seventh science. इसमें हम देखेंगे कि हम क्या क्या पढ़ने वाले हैं। सो, सबसे पहले इस चैप्टर में हम पढ़ेंगे कि एसिड और बेसिस क्या होते हैं। हमें पता है वो चीज़ें जिनका पीएच क्या है, वो पीएच लेवल, क्यों इसे एसिडिक या बेसिक इंडिकेटर कहते हैं, हम इसके बारे में जानेंगे। आपको पता है लेमन खट्टा लगता है, क्यों? क्योंकि उसके अंदर एसिड रहता है। और यूजुअली सारे सिट्रस फ्रूट्स, ऑरेंजेस, ये सारी चीज़ें खट्टी रहती है। विनेगर खट्टा रहता है क्योंकि उसके अंदर एसिड रहता है। तो ऐसी कई चीज़ें जो एसिडिक होती हैं, तो क्यों उन्हें हम एसिडिक कहते हैं? क्योंकि उनका पीएच लेवल सेवन से कम होता है। और कई चीज़ें ऐसी होती हैं जैसे कि बेकिंग सोडा, इन सब चीज़ों का पीएच सेवन से ज़्यादा है। वेजिटेबल्स, ब्रोकली, एवोकाडो, ये सब चीज़ें पीएच ज़्यादा है, इसीलिए हम इन्हें बेसिक कहते हैं। अब एसिड वाली है तो इनमें एसिड ज़्यादा होगा, बेसिक चीज़ों में एसिड नहीं रहता, इसीलिए उनका टेस्ट खट्टा नहीं रहता। ये चीज़ें खट्टी रहती है, सार रहती हैं क्योंकि इनके अंदर एसिड ज़्यादा रहता है। तो क्या है एसिड और बेसिस, इनका कंसेप्ट क्या है, कौन से खानों में हमें एसिडिक नेचर होता है, कौन से खानों का बेसिक नेचर होता है, क्या करना चाहिए जब एसिड ज़्यादा हो, क्या होता है जब बेसिक ज़्यादा हो, तो ये सारी चीज़ें हम पता लगाएंगे acids एंड Bases पार्ट में। उसके बाद हम देखेंगे नेचुरल इंडिकेटर अराउंड अस। कई एक्टिविटीज परफॉर्म करेंगे, जैसे हम देखेंगे लिटमस पेपर लाइकन प्लानस से कैसे बना, क्यों हम लिटमस पेपर को एसिडिक और बेसिक का इंडिकेटर कहते हैं, क्या होते हैं ये इंडिकेटर, क्योंकि जो चीज़ हमें ये बताती है, अलग करती है कि ये एसिड है, ये बेसिक है।
जैसे कि सन और मून, सन मुझे बताता है कि आज रोशनी है, डे है, मून मुझे बताता है कि नाइट हो गई। वैसे ही एक लिटमस पेपर रहता है जो ये इंडिकेट करता है कि अब ये चीज़ एसिड है, ये चीज़ बेसिक है। वो कैसे इंडिकेट करेगा? वो अपना कलर चेंज करता है। किन कलर में वो चेंज होगा, किन सर्कमस्टेंसेस में वो चेंज होंगे, इसके बारे में हम देखेंगे। फिर हम देखेंगे कि हल्दी, टर्मरिक भी हम एक इंडिकेटर की तरह यूज कर सकते हैं। कैसे हमने टर्मरिक को एक इंडिकेटर की तरह यूज करा। उसके बाद हम देखेंगे जो चाइना रोज प्लांट होता है, हिबिस्कस प्लांट कहते हैं जिसे, वो भी हम एज एन इंडिकेटर यूज कर सकते हैं चीज़ों को डिफ्रेंशिएट करने के लिए कि ये एसिडिक है या बेसिक है। सो, ये तीन एक्टिविटीज़ हम देखेंगे नेचुरल इंडिकेटर अराउंड अस, कि क्या क्या हमारे अराउंड अस नेचुरल इंडिकेटर्स है। स्टूडेंट्स, कई चीज़ें ऐसी होती है जो सिंथेटिक होती है, ऐसे इंडिकेटर्स जो हम खुद से बना रहे हैं वो सिंथेटिक है, जैसे कि मिथाइलिन ऑरेंज। अब कई इंडिकेटर्स ऐसे हैं जो हमारे नेचर में नेचुरली प्रेजेंट है, तो वो है नेचुरल इंडिकेटर्स, जैसे कि लिटमस, जैसे कि हिबिस्कस, जैसे कि टर्मरिक या हल्दी, जो हमारे आसपास प्रेजेंट है। तो इनके बारे में हम देखेंगे नेचुरल इंडिकेटर अराउंड अस में। उसके बाद हम आएंगे न्यूट्रलाइजेशन। अब आप मुझे बताओ, अगर कोई चीज एसिड है तो उसको न्यूट्रलाइज न्यूट्रलाइज करते हैं हम अल्कलाइन से। क्या होते हैं ये अल्कलाइन चीजें? आपने कभी नोटिस करा है अगर आपको मधुमक्खी काट जाए तो वो तो वो एरिया बहुत ही ज़्यादा सूज जाता है। और हमारे घर में जो मम्मा लोग हैं वो क्या करती हैं, उसके ऊपर सोडा लगाती हैं, क्योंकि सोडा अल्कलाइन है। और जो स्टिंग होती है, जो हनी बी की स्टिंग होती है जिससे वो हमें काटती है, वो बहुत एसिडिक होती है, तो उसको न्यूट्रलाइज करने के लिए हमने सोडा का अप्लाई करा। तो ऐसी कई चीज़ें जो हम अराउंड अस यूज़ करते हैं न्यूट्रलाइजेशन में। अब हमें जब भी एसिडिटी हो जाती है, मतलब कि स्टमक में हाइड्रोक्लोरिक एसिड का बहुत ज़्यादा प्रोडक्शन हुआ, तो जब स्टमक में हाइड्रोक्लोरिक एसिड बहुत ज़्यादा प्रोड्यूस होगा तो हम क्या लेते हैं, हम अल्कलाइन ड्रग्स लेते हैं, हम ऐसी चीज़ें लेते हैं जो हमारी एसिडिटी को कम करे। मिल्क ऑफ मैग्नीशिया एंड बहुत सारे एंटा acids रहते हैं। कोई भी चीज़, कोई भी दवाई जो एसिडिटी को कम करे उसको हम कहते हैं एंटा acids. तो ऐसी दवाइयों का इस्तेमाल करते हैं जब हमें एसिडिटी हो जाए। मिल्क ऑफ मैग्नीशिया पीते हैं जब हमें एसिडिटी हो जाती है, क्योंकि वो अल्कलाइन नेचर है। तो बेसिकली हमने एसिडिटी को कम करा, न्यूट्रलाइज कर दिया अल्कली से। तो ये हम जानेंगे न्यूट्रलाइजेशन वाले पार्ट में। अब हम देखेंगे न्यूट्रलाइजेशन इन एवरीडे लाइफ, कि हम अपनी रोज डेली लाइफस्टाइल में कैसे चीज़ों को न्यूट्रलाइज करते हैं। Is that clear? जब हमने ये सब कुछ टॉपिक वाइज हर एक चीज़ के कंसेप्ट को समझ लिया, जान लिया और अच्छे से याद कर लिया, उसके बाद हम सॉल्व करेंगे ncert solutions.
हर चीज़ हम स्टेप बाय स्टेप जाएंगे और इस तरीके से अगर आपने Magnet Brains के साथ अपनी पढ़ाई करी है तो कोई भी आपको अच्छे मार्क्स लाने से रोक नहीं सकता, क्योंकि Magnet Brains एकदम हाई क्वालिटी एजुकेशन आप तक पहुंचाते हैं, जिसमें हम सारे टॉपिक्स को कंसेप्चुअली पहले समझेंगे, याद करेंगे, उसके बाद हम ncert सॉल्यूशंस करेंगे। और एंड जब हमने ncert सॉल्यूशंस कर लिए, सारे टॉपिक्स कंसेप्चुअली समझ लिए, उसके बाद हम सॉल्व करेंगे मल्टीपल चॉइस क्वेश्चंस, जिससे अगर आपको कहीं भी कुछ डाउट हो तो आपको ये पता चल जाएगा कि आपका ये वाला टॉपिक वीक है, ताकि आप अपने वीक पार्ट को वापस से स्ट्रॉन्ग कर सको। आप पुराने सेशंस पे जाना, वापस से उन सेशंस को देखना, अच्छे से कंसेप्ट समझना and then multiple choice question solve करना। तो इससे आपकी जो वीक पॉइंट है वो भी स्ट्रॉन्ग पॉइंट में कन्वर्ट हो जाएंगे। फिर हमने जब मल्टीपल चॉइस क्वेश्चन सॉल्व कर दिए एंड then हम करेंगे मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस, क्योंकि कई ऐसे क्वेश्चन जो ncert की एक्सरसाइज में नहीं रहते लेकिन वो इम्पॉर्टेंट है आपको चैप्टर के लिए। तो ऐसे कई क्वेश्चंस जो पूरे चैप्टर को एक कंप्लीट रिकैप दे देंगे। आप अगर आपने मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस कर लिए तो आपको एग्जाम में क्या लिखना है, कैसे लिखना है, सारे के सारे नोट्स अवेलेबल हो जाएंगे। तो मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस में हम ये देखेंगे कि हमें आंसर कैसे फ्रेम करना है, हर आंसर में क्या-क्या लिखना है, और ऐसे क्वेश्चन सॉल्व करेंगे जो आपके चैप्टर में बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। एंड जब हमने सॉल्व कर लिए multiple most important question, last में हम सॉल्व करेंगे हमारा कंप्लीट चैप्टर रिवीजन। एंड इससे आपको एक कंप्लीट रिवीजन हो जाएगा बहुत ही जल्दी, फास्ट, क्विक। अगर आप इस वीडियो को वन नाइट बिफोर एग्जाम देखेंगे तो आपको एक आइडिया हो जाएगा, सारे कंसेप्ट्स ब्रशअप हो जाएंगे एंड आपकी प्रिपरेशन और भी ज़्यादा स्ट्रॉन्ग हो जाएगी। तो कंप्लीट चैप्टर रिवीजन में हम पूरे चैप्टर का एक क्विक रिवीजन करेंगे ताकि आपको सारी वो बातें जो आप भूल गए हो आपको वो याद आ जाए और आपका एक कंप्लीट चैप्टर रिवीजन हो जाए। अब स्टूडेंट्स, जब हमने कंप्लीट चैप्टर रिवीजन कर लिया तो वो चैप्टर हमारा बहुत ही ज़्यादा स्ट्रॉन्ग हो गया। सो बेसिकली हमारे सारे कंसेप्ट्स अभी तक क्लियर हो जाएंगे। और स्टूडेंट्स, ऐसी कई नॉलेज को गेन करने के लिए फॉलो करते रहिए Magnet Brains को। अगर आपने अभी तक वीडियो को लाइक नहीं करा है तो जल्दी से कीजिए, Magnet Brains को सब्सक्राइब कीजिए, लाइक कीजिए, शेयर कीजिए। Magnet Brains E notes, e books available हो जाएंगे। डिस्क्रिप्शन बॉक्स पे गिवन जो लिंक है उसे क्लिक कीजिए, या आप विजिट कर सकते हैं Magnet Brains की वेबसाइट पर जो है W W W dot Magnet Brains dot com. जैसे ही आप वेबसाइट पे जाएंगे वहाँ पे इस Grab E-Notes ऑप्शन को क्लिक करना है, सारे videos topic wise, lecture wise, subject wise सभी कुछ अवेलेबल हो जाएगा। Magnet Brains का इंग्लिश मीडियम चैनल यूट्यूब पे अवेलेबल है ही, लेकिन हिंदी मीडियम चैनल भी अवेलेबल है। अगर आपके friends and family Hindi medium से है तो जाइए उनको बताइए कि Magnet Brains उनके लिए भी फ्री एजुकेशन प्रोवाइड करते हैं। Magnet Brains CBSE board, Delhi board, Bihar board, Rajasthan board, UP board के साथ साथ कई और कोर्सेज भी प्रोवाइड करते हैं, जैसे Vedic maths, crash courses and spoken English. Magnet Brains Instagram, Facebook, WhatsApp, Twitter, Telegram, YouTube सभी जगह अवेलेबल है। आपको बस Magnet Brains को लाइक करना है, शेयर करना है, सब्सक्राइब करना है। और जैसा कि मैं हमेशा कहती हूँ students, stay tuned, happy learning and have a nice day.